36 गड़ में घोशना होने के बाद नए CM विश्वदेव साय राजभवन पहुचे जहां CM साय ने विजेपी विधायकों के साथ महामहीम राजपाल विश्वभूशन हरीचंदन से मुलाकात की साथ ही अपनी नई सरकार बनाने का दावा पेश किया इसी गड़ी में महामहीम राजपाल ने विश्वदेव साय को CM बनाय जाने पर बधाई दी इस अवसर पर राजवपाल विश्व भूशन हरीचंदर ने विश्वदेव साय को विधायक दल का नेता बनाये जाने पर नियुक्ति प्रत्र प्रदान कर उन्हें कैबिनेट का गठन करने के लिए आमंत्रत किया जिसके बाद से भाजवपा के वर्ष्व नेतागन 13 दिसंबर को रायपूर के साइंस कॉलेज मैदान में होने वाले शपत ग्रहन समाहरों की तयारियों में जुड़ गये वहीं इस तारीक को भी जेपी विधायक ब्रिजमोहन अग्रवाल ने संभावित बताया है लेकिन भाजवपा ने लगभग 13 दिसंबर की तारीक को शपत गहन के लिए फाइनल कर लिया है समाहरों में पीम मोदी, ग्री मंत्री अमिक्षा और आश्टी अधग्ज जेपी नड़ा साइन, भाजपा, शाषित प्रदैशों के सीम और मंत्री भी शामिल होंगे ऐसे ही खबरों में पढ़ने रहने के लिए जुड़े नहीं सर्मा टाइम्स के साथ और मैं थी आपके साथ अकांशा